थी गाईज, वेलकम टू सनत इजी माइन ट्यूटोरियल्स जी हां दोस्तों NLC आज हम बात करने वाले हैं NLC GET exam के बारे में तो NLC का जो admit card है वो निकल चुका है मैंने आपसे कल ही शेयर किया था यह video NLC के admit card के बारे में आज हम बात करेंगे strategy के बारे में क्या हम पढ़ें last आखरी के 10 दिनों में ताकि हमारा exam clear हो जाए और क्या हमें करना चीए क्या नहीं करना चीए आज हम इस video में जानेंगे बहुत important video रहने वाला है दोस्तों last तक बने रही है video पर आपको सारा चीज clear हो जाएगा अगर आप यह सब चीजें follow करते हैं तो मैं बिल्कुल दावे के साथ कह सकता हूं 95% chances है आपका exam बिल्कुल clear होगा आपका call आएगा interview के लिए दोस्तों यह मैं इस भरोसे से कह रहा हूं दोस्तों क्यूंकि इस exam को मैं खुद appear करने जा रहा हूं दोस्तों और मैं अपने बारे में आज आपको बताऊंगा दोस्तों और जो strategy मैं follow करता आया हूं आज तक और जो करने जा रहा हूं और जो कर रहा हूं इस exam के लिए सारा चीज मैं आपके साथ share करने जा रहा हूं चलिए start करते हैं और जो भी इस exam को देने जा रहे हैं आपके friends जो भी है उन लोगों को share कर दीजिए बहुत ही important video रहने बाला है चलिए चलते हैं start करते हैं video यह देखिए यह कुछ मेरे बारे में आप जान लीजिए मैंने B.Tech अपना किया है Completed B.Tech in Electronics and Communication Engineering and M.Tech मैंने VLSI and Emberate System में किया है और अभी कर रहा हूं और मैंने पहले RRB JEE जो होता है रेलवे का Junior Engineer Exam होता है अभी फिलाल में complete हुआ है 2019 में उसका मैंने exam clear भी किया है CPT1 और CPT2 दोनों clear किया है और मेरे को guidance देते हुए दो साल से जादा हो चुके है बहुत सारा competitive exams जो कि technical है, non-technical है सभी के बारे में मेरे को idea लग चुका है किस तरीके से question आता है कैसे attempt करना होता है तो सारा चीज में आपको साथ share करने वाला हूं ऐसे ही बने रही है इस channel पर आगे आने वाले इतने भी exam से हर exam को analysis करेंग अच्छे से और किस तरीके से strategy बनाया जाता है वो भी हम सीखेंगे चलिए चलते हैं अगले slide पर यह देखिए इस exam का basically pattern क्या है देखिए इसमें आपका पहला part होगा जिसमें की quant आएगा आपका 40 number का ठीक है? quant नहीं यह चारो मिला के आएगा आपका देखिए quantitative aptitude, data interpretation जो की DI है, logical reasoning general awareness और general English यह 5 section है 5 section में आपका आएगा 40 marks, overly 40 marks आएगा, 40 questions का 40 marks होगा और यह 4 उन्होंने specially DI भी अलग से लिखा हुआ है quantitative, ability, aptitude भी अलग से लिखा हुआ है तो इसका हम लोग जानेंगे मतलब कैसे आपको prepare करना है और क्या क्या चीज आपको इन 10 दिनों में करना है और पढ़ना है इसके बाद दिखिए professional knowledge है जो की 80 marks का ही इसका weightage बहुत ही अच्छा खासा है दोस्तों तो technical को आप ज्यादा focus कीजिए फिर भी non-tech को आप छोड़ नहीं सकते हैं for part 1 & 2 ठीक है और इसमें negative mark ही खेंग दोस्तों 0.25 marks negative will be there 1 4th of the correct marks ठीक है और अगर 1 mark for each question और अगर गलत करते हैं आप तो 1 4th उसका आपका negative हो जाएगा तो एक question अगर आप गलत करते हो तो दोस्तों तो आप question का तो आपका 1 mark गया ही गया और अगला question का आप 0.25 marks भी उसके साथ गवान देते हो दोस्तों तो इसलिए attend करते समय negative बिलकुल भी मत कीजिएगा जितना आते है उतना कीजिएगा 0.25 यह बहुत important role play करेगा आपके final selection में दोस्तों मान के चलिए यह बात ठीक है और question का जो medium होगा वो English language में होगा इन्होंने अपने official notification में साफ लिखा हुआ है अब चलिए जलते है strategy के तरफ और देखिए पहला section मैं non-tech का बताऊंगा non-tech का पहला देखिए general awareness का बताते हैं general awareness में देखिए expected जो मैं prepare कर करके चल रहा हूँ strategy बनाया हूँ वह है June से लेकर October महिना तक और November का 10 तारीक तक क्योंकि आपका 17 तारीक से exam स्टार्ट होने जा रहा है 17 का एक्जाम है उसके बाद 24 को है और 25 को है तो कम से कम आप यह करके चलिए November 1 से 10 तक November 10 तक आप पढ़के चलिए June से इससे पहले का भी आप पढ़ सकते हैं लेकिन इतना टाइम नहीं है भी दोस्तों ठीक है और अगर आप प्रिपेर कर रहे हैं आप exam दे रहे हैं पहले से अभी बहुत exam गया हुआ है non-tech का भी ठीक है ठीक है टेकनिकल में ज्यादा तो इतना निकलता नहीं है vacancy non-tech का ज्यादा तर exams निकलता है फिर भी technical को हमें साथ में लेकर चनना पढ़ेगा ठीक है जैसे कि मेरा case आप मान लीजिए मैं technical non-technical दोनों exams देता हूँ आपको non-tech भी साथ में लेकर चननना पढ़ेगा non-tech का भी आपको side by side touch रहना चाहिए दोस्तों ठीक है तब ही आप exam के लिए applicable होगे आपको पढ़ना तो वैसे सारा है अगर आप पहले से पढ़ रहे हैं तो well and good अगर किसी ने अभी तक non-tech पे ज्यादा focus नहीं किया है तो यह जो जो मैं लिख के लाया हूँ दिख रहा है आपको में वह आप cover करते अगर चलेंगे तो आपका मैं बोल रहा हूँ कम से कम अगर यह 40 questions देते हैं 40 में से आप इन्होंने proportion तो लिखा नहीं है कि कितना कितना marks आएगा general awareness का logical reasoning का तो आप on an average 10-10 10-10 मान के चलिए अगर आप 10-10 मान के चलेंगे तो आपका कम से कम 10 मैं से मैं बोल सकता हूँ 5 या 6 questions आपका सही हो जाएगा अगर आप इसमें से cover करके चलेंगे यह मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि दोस्तों यह मैं जितना भी PSU का exam हुआ है अभी जैसे कि आपका RCFL का exam अभी हुआ है फिलाल में इस करके आपके लिए लेकर आ रहा हूँ इसमें से question पूछा गया है ठीक है तो यह आप छोड नहीं सकते हैं और बाकी आप लोग अगर non-tech exams दे रहे हो तो जैसे कि अभी SBI clerk mains का exam हुआ था ठीक है वो सब अगर आप दे रहे हो तो उसमें तो आप बिलकुल के बिलकूपा मँंट्या आपको आपको रटना है बस जो नूसमें था ऐसले चार से पांच महिना में अभी आपको रहना है नहीं इसके बाद से अभी तक जो भी wildlife sanctuary news में था जैसे कि for example आप देखेंगे Assam में जो है Assam में आपका जो यह हो है क्या बोलते हैं दिगबोई है ना दिगबोई वहाँ पर एक oil field हो गया था मतलब oil का कुछ case हो गया था वहाँ पर तो उसके near में एक wildlife sanctuary है तो उससे related आपका question बन जाएगा तो इस तरीके से में बोल रहा हूँ अगर कोई भी news में recently तो उसका आप बिल्कुल cover करते चलना इसके बाद देखिए appointments बहुत ही important role player का दोस्तों फिलहाल में recently जो जो appointments आपका हुआ है सब आपके fingertips में होना चाहिए ठीक है सब आपके fingertips में होना चाहिए देखिए appointments में जैसे की finance secretary कौन है ठीक है उसके बाद आपका जो revenue secretary कौन है या फिर आपके banks हो है banks में आपका जो director, MD, CEO वगर आईए इसके बाद जो organizations है organizations है जैसे की international organizations हो गया WHO हो गया इसके बाद आपका United Nations का जितने भी सारे organizations है सभी का आपको director, CEO, उसका headquarter वगरा सब tips में होना चाहिए और अभी recent में जो-जो appointments हो है बाद में मैंने लिखाया देखिए governor और CM यह भी बहुत important role play करेगा अभी जो governor CM appointment हो बढ़ा है तो आप ज्यादा मत पढ़ना पिछले तीन महीने का appointment आप करके चले जाना मेरे इसाफ से 3 months का ठीक है मैं भी 3 months का ही repair करके जा रहा हूँ exam में okay मैं खुद जा रहा हूँ exam देने और आपको exam देकर आने के बाद मेरा first shift में है friends 24 November को मेरा first shift में मैं बता दे रहा हूँ आपको और उसका खतम होने के बाद मैं अपने shift का analysis आपको करके बता दूँगा और आगे आने वाले जो भी shifts है उनके लिए बहुत काम में आएगा ठीक है मैं कोशिश करूँगा पूरा अच्छे से बताने का इसके बाद देखिए summits और international treaties जो भी summits होता है international treaties होता है उसमें से question 100% बनता है आपका ठीक है बना भी हुआ है आवी recent में इसके बाद पर्लेमेंट से देखिए general awareness में पर्लेमेंट का थोड़ा important role play होता है वैसे आप पढ़ सकते हैं पॉलिटी में बहुत कुछ है पढ़ने के लिए fundamental rights है DPSP है सारे articles है बहुत सारे चीजे मतलब इनका role भी है सभी का role क्या-क्या है जैसे कि हमारे portfolios का ठीक है बहुत सारा चीज राजस्तान का पढ़िए यूपी का पढ़िए इसके बाद आप पढ़िए इसका आंध्रपदेश का पढ़िए तेलंग अना का पढ़ लीजिए और आप मान के चलिए दिली यूनिन टेरिटरी में दिली का पढ़ लीजिए ठीक है ऐसे important कुछ-कुछ states है इनका और नौर् मिनिस्टर हो गए हमारे प्राइम मिनिस्टर हो गए इन सब का constituency क्या जैसे आधर्निया नरेंद्र मोधी साब का constituency भारणाजी से है डिफेंस मिनिस्टर हमारे राजनात सिंग उनका constituency लखनौ से है लोकसभा के speaker कौन है हमारे ओम बिल्ला उनका constituency कोटा बंदिपूर से है तो इ मैं star mark लगा के चल रहा हूँ आपके लिए देखिए इस रो से related जो भी questions है नासा से related जो भी questions है मतलब इस रो ने अभी फिलाल में क्या-क्या अपना launch किया है satellites वगरा ठीक है और कुछ schemes भी launch किया इस रो ने इस रो ने कुछ नया initiative लिया है सब चीज आपको tips में होना चीए recent 4-5 months का ठीक है सारा चीज आ सकता है नासा के बारे में इसके बाद DRDO अभी तो बहुत चीज कर रही है COVID-19 चलते DRDO बहुत सारा जो PP kits है बहुत सारे मतलब sanitizer से बहुत सारे चीजे में आपको बता नहीं सकता हूं इतने सारे चीजे तो DRDO से related जो भी 4-5 months में जो भी news आप सब क IAT Madras बहुत सारे है जो भी IAT ने जिस जो भी चीज इन्वेंट किया है Corona से related को भी machine इन्वेंट किया है सब चीज आप पढ़के चलिए इसके बाद देखिए ICMR से related ICMR important क्यों है क्योंकि vaccination तैयार होने के लिए ICMR का बहुत बड़ा रोल है इंडिया में तो ICMR से related जो भी news है इ मिस नहीं कर सकते दूसरों सारा आपको पढ़के चलना है पूरा cover करके चलना है ओके COVID-19 से आप कुछ भी मिस नहीं कर सकते तो यह भी पूरा पढ़ लेना आप इसके बाद देखिए General Science General Science में आपको कुछ-कुछ पढ़ना है बहुत सारा चीज है इसमें भी लेकिन मैंने य इसका एक मीनिंग है public vitamins and diseases दिखिए तो जो vitamins और disease की लिखा हूं मैं कौन सा Vita-Minen से कौन सा disease होता है कि itis vitamin के कमी से क्या disease होता यह important क्यों है अभी क्योंकि यह यह एक पॉब्लिक टॉपिक बना हुआ है दोस्तों कि कोरोना से बचने के लिए बहुत सारे लोग विटामिन B, C, D इसका प्रयोग कर रहे हैं मतलब कौन सा विटामिन खाने से आपको वैक्सियम आपका इम्मुनिटी लेवल बढ़ेगा आपका स्ट्रेंथ बढ़ेगा ठीक है आपको कोविट-19 एटक से आपका मतलब चांसे कम हो जाएगा तो इस तरीके से इसलिए सारा विटामिन और डिजिजस इसलिए विटामिन B क के ठीके उसके बाद ए इस अब कवर करते चलिए आप और इसके बाद देखिए वैक्सिन्स जो भी पहले वैक्सिन्स थे हमारे बैक्ट्रियल डिजिस कौन-कौन से वाइरल डिजिस कौन-कौन से याद कर लीजिए और उसका क्या-क्या वैक्सिन अभी तक तयार हुआ है ब World Cup हो गया, Women's World Cup, Men's World Cup, अभी IPL चल रहा है आपका, IPL के बाद अभी देखिए GEO Women's T21 स्टार्ट हुआ है, उसी IPL के अंदर ही चल रहा है, यह अभी UAE में ही चल रहा है, तो पूछ लेगा इसका कौन सा edition है, यह कुछ ही नाया था अभी, SBI Clerical Men's में कुछ ही नाया था, कौन सा edition है, GEO Men's की रहा है, तो यह 3rd edition है, लोगों को लगा होगा, यह पहली बार हो रहा है, तब 1st मार के आजाएंगे, तो ऐसा गलती नहीं, क्योंकि इसको ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देंगे, ज़्यादा IPL को ध्यान देंगे, इसके ब हो है, Athletics का, उसके बाद Tokyo Olympics होने वाला था, वो reschedule हो गया, कहां पे होगा, ठीक है, उसके बाद आपका जो भी, जैसे की, Football का मैंने बता दिया, Football का बहुत सारा है, जैसे की Under 17 है, Under 19 है, ठीक है, और Men's FIFA World Cup भी है, इसके बाद होकी का, तो सारा जो भी events, sports का, और उस से related कोई परसनालीटी आ गया, जैसे की, Badminton से related कोई प्लेयर का नाम आ गया, Football से related कोई प्लेयर का नाम आ गया, Hockey से related कोई प्लेयर का नाम आ गया, वो प्लेयर भी, आप याद रखे कि, इस खिलाडी, इस खेल से संबंदित है, direct question आपका वहां से बन जाएगा, इसके बाद महर्शी दयानंद का है, तो यह पूछ लेगा कि, दयानंद महर्शी का कौन सा स्लोगन, आपको बताना है, तो इस तरीके से important स्लोगन, यह history का एक topic हो जाएगा, अगर इसका आप चाहिए, मैंने इसका special video बना के रखा है, अपने channel पर मैं आपको description link पे, description में इसका link देदू में है, ठीक है, news में कौन-कौन सा places है, मतलब किस जगे में कुछ उठाटन हुआ है, कोई breeze तयार हुआ है, कोई tunnel तयार हुआ है, जैसे कि अटल tunnel अभी तयार हो, मतलब भी फिलाल में तयार हुआ था, तो इस तरीके से कौन-कौन सा जगा है, यह सब आपको ध्यान रखना है recently, इसके बाद budget बहुत important role play करेगा, budget में आपको बस ध्यान रखना है क्या, education, ठीक है, और health, education और health, यह दोनों से ज्यादा question बनेगा दोस्तों, ठीक है, budget में, यह सब आप note कर लीजे, side में, कौन सा topic से क्या-क्या है, मैं बता रहा हूँ, note कर लीजे, जैसे budget में आपका education एक यह दोनों, और आपका रहेगा defense, यह तीनों में, यह तीनों में क्या-क्या budget लगा हुआ है, मतलब कितना कितना amount है, आप साप याद कर लीजे एक बार, और बस यह budget में और कुछ नहीं है, और इसके बाद क्या है, हाँ, budget का present किया गया था, यह date याद रख लिए, यह ज्या अशिया में, और उसका power कितने है, कितना power का, कितना megawatt का install किया गया था, recently जो जो install हुआ है, वो सब आपको याद रखना है, ठीक है, आप दीके थोड़ा चलते है, general static में, जैसे कि आप history से, history से आपको अभी क्या पढ़ सकते है, आप 10 दिन में, कुछ नहीं, बस आपको Mugh Mughal Empire और Modern History, बस यह दो चीज पढ़ लीजे दोस्तों, मेरा बात मान लीजे, दो चीज पढ़ के चले जाए, यह history में और कुछ पढ़ने का जरूत नहीं है, पढ़ने के लिए बहुत कुछ पढ़ सकते है, ठीक है, आपको मैं छोटा सा अगर आप बोलेंगे trick बतातेता हू तो Mughal का जैसे कि आपको time period याद रखना है, तो मैंने trick से याद रखा है, जैसे कि B, H, A, S, A, S, A, S, A, मैं नहीं याद रखा है, भाज, S, A, इसका मतलब क्या है, बाबर, बाबर पहले आए था, H से हो जाएगा आपका हुमायू, A से हो जाएगा अकबर, G से हो जाएगा किसने क्या autobagraph लिखा है, क्या book लिखा है, ठीक है, और किसका साशनकाल कहां तक था, यह सब आप धियान रख लीजे, और modern history में थोड़ा पढ़ लीजेगा, friends, modern history में जो जो चीज हुआ था, बस dates आपको याद रखना है, ज्याद तर आपको date से ही questions आजाएगा, ठीक है, जो भी dates है, वो सब आप याद रख लीजेए, और आपका रिवोल्ट जो हुआ था, 1857 का रिवोल्ट वा था, ठीक है, 1857 का रिवोल्ट से लेकर, 1947 तक आप याद लीजेए, बस काफी है modern history में, अगर आप नहीं आद कर सकते हैं इतना, तो बस आप dates थोड़ा आड कर लीजे मैं बोल रहा हूँ, जो Lucent का बुक है, ठीक है, उस में से तो सारा चीज आएगा, यह मैं 100% बोल रहा हूँ, Lucent में से सब चीज आएगा, लेकिन, Lucent अभी cover करना बहुत मुश्किल है, दस दिन में अगर किसी ने नहीं पढ़ा है, तो पढ़ना बहुत मुश्किल है, अगर आपका हिम्मत है, वैसे, you are always welcome, आप पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, और किसी ने पढ़ के रखा है, पहले से आपको revise भी कर सकते हैं, लेकिन, मैं बोल रहा हूँ, अगर किसी ने नहीं पढ़ा है, तो दोस्तों, और एक बुक है आपके पास, Manohar Pandey, आपको पता हो होगा कुछ, ऐसा नहीं है, आप बस क्या करना, गूगल में जाना, या फिर यूटूब में जाना, या फिर यूटूब में जाना, ये जो टॉपिक्स में बोलाओ, जैसे कि, आप यूटूब में लिखोगे जाके, ठीक है, क्या लिखना है आपको, Monuments, Monuments in News, बस आपको ये और cover कर लेना, friends, मैं बोल रहा हूँ, मान के चलिए, आपको अभी किसी चीज का धियान नहीं देना है, बस आपको पढ़ाई पर धियान देना है, आपको देखना है कि कैसे मेरा topic खतमों का, ज्यादा नहीं, friends, 5-10 मिनिट लगेगा एक topic आपको खतम करने में, 10-15 मिनिट में ज्यादा नहीं बोल रहा हूँ, 15 मिनिट में हो जाएगा, ठीक है, आपको सब चीज यूटूब से मिल जाएगा, अब चलते हैं अगले section में, देखिए, इतना question आने का chances में से नहीं है, वैसे अगर आ जाता है, कितना ratio उन्होंने नहीं बोला है, मैं आनके चल रहा हूँ, 10 10 questions, ठीक है, इससे जादा भी आ सकता है, कि इससे 15 आ सकता है, कि इससे 5 आ सकता है, अब देखिए, numerical ability और DI, DI उन्होंने specially लिखा है, देखिए, जो RCFL का exam वहा था, ठीक है, उसमें, क्या हुआ था, इन्होंने थोड़ा DI banking level का पूछ दिया था, क्योंकि IBPS करवा रही है, तो अगर IBPS करवा रही है, तो आपको थोड़ा banking और आपको क्या बोलते है, SSC, दोनों का mixed pattern लेके चलना पड़ेगा, एक चीज में आपको पताना भूल गया, friends, general awareness में, banks का भी थोड़ा पढ़के चले जाना, मिस मत करना, क्यों risk लेना है, banks का, क्या आपको पढ़ना है, बस कु SBI Bank ने अभी निकाला है Shagun Scheme, SBI Bank ने निकाला है Shagun Scheme, तो इस तरीके से आप पढ़ सकते हैं, अगर आपको headquarter, याद करना है, headquarter, आप easily याद कर सकते हैं, जैसे जो भी bank आई से स्टार्ट हो रहा है, Indian Overseas Bank इस तरीके का, तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं, मतलब ज चोड़ के मत जाएं, कुछ भी हो सकता है, IBPS खेल कर सकता है, थोड़ा यहाँ से डाल भी सकता है, ओके, banking type का, तो यहाँ पर देखिए, आपका numerical ability और TI जो है, age proportion, यह जो topic में लिखा हूँ, इसको आप छोड़ के जा ही नहीं सकते हैं, अगर आप पहले से exam दे रहे हैं, तो उसमें कुछ males है, कुछ females है, और males में मान लीजिए, 10% का इजाथा हो गया, मतलब increment हो गया, females में कुछ percent का decrement हो गया, इस तरीके से, तो दो साल के बाद total population कितना होगा, इस तरीके का question आ सकता है, percentage का basics में, इसके बाद देखिए, income expenditure, income और expenditure, जैसे income बढ़ गया आपका 5% से, और expenditure कम हो गया, आपका 10% से, तो overall क्या होगा, उसको बताइए, price consumption, इस तरीके question आप करके चली जाएए, मतलब बस आपको इसमें भी कुछ नहीं करना है दोस्तों, अगर आपके पास RS अगरवाल है, मान लीजिए, अगर आपको कोई भी concept नहीं आता है, RS अगरवाल से बस concept पढ़ लीजिए, बहुत ही simple basic तरीके से दिया होगा, और उसका question आप कैसे कर सकते हैं, आप कोई भी book अगर आपके पास है, banking का आप लगा सकते हैं, या फिर SST का लगा सकते हैं, मेरा मानी है, आप बस concepts को खतम कर लीजिए, book से या फिर book नहीं है, तो वही same चीज है, YouTube में स आपको बहुत सेकड़ो, 100-100 वीडियो मिल जाएगा, मतलब हर topic से अच्छा चा वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है, तो आप बहुत वहां से जाके cover कर लीजिए, और इसके बाद previous year banking का, जो clerical exam हुआ है, previous year नहीं मैं बोल रहा हूँ, अभी ही जो हुआ है, इस साल SBI clerk का exam हुआ था, ठीक है, और IBPS, RRB का exam हुआ था, ठीक है, और पिछले साल का IBPS PO, इसका जो prelims है, ठीक है, इन सबका जो prelims है, prelims को आप exam, उसका बस paper, एक बार लगा लेना, नहीं लगा पारे हो, Google में सर्च कर लेना, उसका paper मिल जाएगा, आप solve कर लेना, या फिर आपको अग किसी नहीं को solve किया होगा, बस वहां से देख लेना, एक बार को से नोट कर लेना, क्या कि आपको सीखने को मिल रहा है, बस एक पैटन आपके दिमाग में सेट हो जाना चाहिए, मैं बस यहीं बता रहा हूँ, क्योंकि कुछ भी हो सकता है, फिरेंज, अगर SSE level का तो प्लाटफॉर्म को क्रॉस किया, ब्रीज को क्रॉस किया, तो मतलब कितना टाइम लगेगा, दो ट्रेन क्रॉस कर रहे है, और दोनों ट्रेन के बीच में आपका डिस्टेंस यह है, तो यह इस तरफ जा रहा है, तो relative velocity क्या होगा, इस तरह के कोशिंस हो आता है, compound interest, simple interest, पूर हमें सभी topic का बोखता हूं, आपको ज्यादा deep में नी जाना है, पूरा basic formula जो होता है, basic questions वो पहले लगा लेना है, क्योंकि ज्यादा चांस उसी काई है, अगर कुछ थोड़ा उपर नीचे हो गया, थोड़ा मुश्किल आ गया, तो उसको छोड़ दीजी अभी, पहले basics clear आप easy question आएगा, तो आप जैसे ही आपका हो जाना चाहिए, okay, इसके बाद देखिए number system, number system में क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि थोड़ा PSU exam है, तो PSU exam में कुछ तो आपको traditional mathematics जो की SSC में आता है, उस तरीके का आपको लेकर चलना पड़ेगा, देखिए friends mix होगा, क्योंकि predict नहीं किया जासता, IBPS exam ले रहा है, तो banking type का दे सकता है, या फिर traditional SSC का भी दे सकता है, कोई guarantee नहीं है, इसलिए आप इसको पढ़ के चलिए, जैसे कि, जो जो मैं लिखा हूं, बस उतना cover कर लिजे, हCF-LCM, बस आपको type करना है Google में जाके, YouTube में जाके, हCF-LCM, उसे related question मिल जाएगा, remainder theorem से question मिल जाएगा, unit digit, number of zeros, और V board mass, V क्या है, वरना cooler, मतलब ऐसा number होता है, 0.3 bar, 0.3 bar का मतलब क्या है, 0.3333, जैसे चलता रहेगा, इस type का questions जो है, वो questions, और यह क्या है bracket, यह rule आपका पता होना चलिए, इस से related questions आता है, bracket of division, multiplication, addition, subtraction, ठीक है, जहां पी आपको पहले bracket दिख जाए, वो आपको पहले solve करना है, उसके बाद आपका division का precedence है, उसके बाद multiply solve करना है, यह आपको पता ही होगा, basic मतलब number system का है, इसके बाद देखिए, अगला क्या है आपका, अगला है mixture का problems, mixture का problems में क्यों लिखा हूँ, यह थोड़ा banking pattern का है, तो आ सकता है, अगला देखिए, mixture का मतलब, आपका milk होगा, water होगा, इस ratio में होगा, मान लिखे 3 to 4, इसमें से अगर हम कुछ water निकाल के, sorry, कुछ milk निकाल के, उसमें कुछ water मिला देते हैं, तो final ratio क्या बनेगा, इस टाइप कमी basic question बोल दिया, आप 3, 4, बस आपको search करना है, बस कुछ नही basis करके आ रहा हूं आपके लिए CIL का question में देख के आ रहा हूं, okay friends, तो सारा तो उसमें basic जो formula से trigonometry का, ज्यादा तर height का problem पूझा कहा था, जैसे कि, एक, दो pole है, इस pole का height कुछ दिया हुआ है, इसका height कुछ दिया हुआ है, और इन दोनों के बीच का distance नहीं दिया हुआ है, और यहां से एक आदमी खड़ा हुआ है, वो इस pole को देख रहा है, और इसका angle यहां से दिया हुआ है, 30 degree, तो आपको बताना है, यह distance कितना है, या फिर मान लीचे, यह दिया नहीं होगा, यह दोनों दिया होगा, तो इस तरीके का height का problem हा रहा है, आपको trigonometry का formula है, sin theta, cos theta, tan theta, यह तीनों का formula तो आपको याद होई जाना चाहिए, और इसका reverse हो जाएगा, आपका cosec, or sec, or pot, ठीक है, यह सब का formula आपको याद होना चाहिए, बेसिक, तो आप कुछ question कर लेंगे exam में, इसके बाद दिके जो geometry है, geometry में से आपका जो है, बस आपको formulas याद होना चाहिए, किस-किस का, circle का, square का, rectangle का, rhombus, allelogram, cube, cuboid, triangle, cylinder, यह सब का formula बस आप याद कर लीजिए, कोई question अगर आता है, तो आप कर लेंगे, यह आने का chance है, friends, इसलिए में बोल रहा हूँ, okay, फ्रोड़ा mix है, अगर सिर्फ banking pattern का होता, तो यह में topic में नहीं बोलता, फिर से देखिए AP, GP, AP, GP का, एक question में ने देख लिए था, इसलिए मैं बोला हूँ, अगर आप छोड़ देंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी AP और GP का, जो sum का formula आता है, वो आप देख के ही चले जाईए, okay, तो अगर आप कुछ नहीं कर पा रहे है, इन दिरों, बस इसका concept आप एक एक बार देख लीजिए, ज्यादा ज्यादा आधा गंटा लगेगा, ठीक है, पांचे कोस्टिंस हर टॉपिका देख लीजिए, इसके बाद आप मौक लागे है, अपको बहुत मौक जाएगा मार्केट में, कहीं सही भी आप ले सकते हैं, वेबसाइट का नाम में नहीं अगला आता है, लॉजिकल रिजनिंग, लॉजिकल रिजनिंग में वही है, मिक्स पैटन आएगा, बैंकिंग और इसका, आपका SSC का, एक है सिंपल मतलब बस दिया होगा कि A is the father of B, B is the something दिया होगा, A, B, C, D, S, एकर के दिया होगा, आपको बस आपका family tree बनाना है, या फ B, इसका मतलब है, A, B का father है, A, B का father है, फिस type का, A minus B, इसका मतलब है, A, B का, क्या है, mother है, तो इस तरीके का, मतलब, कोड से आपको पढ़ना होगा, यह आ सकता है, या फिर photograph, photograph क्या होता है, मतलब, एक लड़की है, मतलब, a girl pointing to that photo in the boy, he said that he is the father of my mother's mother, इस तरीके का, मतलब उस point कर रही है, उस लड़की को, और उसके बारे में कुछ बोल रहा है, तो उस तरीके का question आ सकता है, इसको deduce करके, यह बनाना पड़ेगा, family theory, यह question आ सकता है, और paper का language, जो है, पुरा English में ही रहेगा, ठीक है, Hindi नहीं आएगा, इसमें, इसके बाद इस statement conclusion, argument, assumption, course of action, यह important difference, इसमें सभी का गलत होता है, मैं आपको छोटा सा brief में बता देता हूँ, conclusion जो है, आपको बस statement जो दिया होगा, उसके इसाब से अगर कुछ भी आपको conclude हो रहा है, तो आपका वो answer हो जाएगा, statement में गलत भी दिया है, तो आप उसको सहीं मानना पड़ेगा, ठीक है, फिर if he will jump from the table, then he will not fall and his friends will carry him, मतलब अगर वो table से jump करता है, तो वो गिरेगा नहीं, उसके दोस्त उसको पकड़ लेंगे, ठीक है, और argument में दिया हुआ है, कि Rahul will not fall, second दिया हुआ है, Rahul will fall, तो आपको क्या लगेगा, answer, इसका क्या हो जाएगा, Rahul will not fall, तो statement में क्या बोल रहा है, वो मान के चल रहा है, कि उसके दोस्त को वो भरोसा करता है, और उसके दोस्त उसको पकड़ लेंगे, ठीक है, बिल्कुल, तो वो गिरेगा नहीं, तो हमको वही assume हमको भी करके चलना है, ठीक है, argument में हमको भी assume करके चलना है, तो assume अगर हम वो करेंगे, तो answer सही हो जाएगा माफ कीज़ेगा दोस्तों यह argument का नहीं है यह assumption का होगा assumption का क्योंकि हम assume हाँ हमको assume वही करना है आफ कीज़ेगा यहां पर होश्पोस हो गया देखिए assumption का मैं बोल रहा था तो यह example मैं आपको दे रहा हूँ अब देखिए argument argument में क्या करना है आपको अपने आपको judge मानना है तो अगर कोई decision होता है दो favor में होता है एक होता है majority के favor में एक होता है minority के favor में जो majority होगा मतलब जो society में accepted है society में जो accept किया जाने लाइक है उसी को आपको priority देखे उसको answer tick करना है और course of action तो आप बता ही सकते हैं अगर मान लीजिए कहीं पर कुछ problem हो गया crime हो गया तो crime अगर हो जाता है तो police को क्या करना चाहिए यहां पर लोगों को क्या सोचना चाहिए तो उसके बाद में क्या करना चाहिए मतलब course of action एक चीज होने के बाद उसके बाद हमको क्या steps लेना चाहिए ताकि वो चीज सुधर जाए तो यह आएगा मैं आपको basic बता के चलना हूँ थोड़ा में को idea था यह बता दिया हमें आपको तीक है इस तरीके से आपको solve करना है इसके बाद है काउंटिंग फिगर अ इसके बाद number series में देखिए number series में भी आपका सकता है जैसे कि आपको तीन तरीके number series में आपको तीन टाइप का एक number दिया होगा और एक number और एक number तो बाकी वाला पूछा होगा तो इसमें आपका basically क्या बंदर difference से बनता है कुछ भी नहीं आ रहा है तो difference लगा लगा fraction fraction में ऐसा हो सकता है आपका पहला मतलब मान लिजिए 8 है उसके बाद 4 है उसके बाद 8 है मतलब यहां पर क्या हुआ 0.5 हुआ मतलब 2 से divide हुआ फिर 2 से multiply हुआ इस तरीके का तो यह fraction का है इस तरीका की बनता है आपको पता हो ठीक है तो यह आप थोड़ा questions लगा लेना previous year SSC कि एक जाम हुआ था उसका 2020 में हुआ था मार्च के महिने में मार्च सम्थिंग फस्ट वीक में वा था तो उसको लगा रहे ना बस काम कथम यूटुब में सर्च कर लेना एक दो एक दो पेपर देख लेना हो जाएगा मतलब आपके माइन में पैटन सेट रहना चाहिए क्य जान नहीं लना चाहिए बस वही है बाकी कोश्चिन तो इसी रहेगा आप करी लेंगे ठीक है क्योंकि के मिनिट आप 120 चीज है फिगर में उपका देखिए एक फिगर है उसके बाद कुछ फिगर दिया हुआ है तो उसके बार जबाद पैटन आपको पता करना है या फिर by Embarrade मतलब वही फिगर के अंदर कुछ चीज़ छुपा हुआ है तो कौन से फिगर के अंदर वो चीज़ छुपा हुआ है आपको पताना है option में से और इसके बाद है इसके नंबर अनलोजी नंबर अनलोजी होई है माली जी यहां पर दिया हुआ है 8 related to 64 इसके नंबर अनलोजी तो आप छोड़ी नहीं सकते हो बैंकिंग हो या स्सी हो कोई भी तरीके का हो यह आए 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 और पजल्स यह देखिए आप मेरे मानिए आए प्रिलिम्स उसका पेपर लगा के चले जाए के बस काफी हो जाएगा अनलोजी तो आता ही आपको अनलोजी मतलब कोई भी चीज लिग देगा यह इससे संबंदित है तो यह उससे कैसे संबंदित होगा तो इस तरीके कोशिंस अलफबेट कोडिंग च अलफबेट का कैसे आपको याद रटना है मतलब उसका पोजीशन ठीक है और वाटर इमेज मिरेर इमेज अगर ऐसे सी का डालते हैं तो यह आने का चांसे से बनना नहीं इनिक्वैलिटी क्यों में लिखा हूँ क्योंगी बैंकिंग का कुशिं थोड़ा आ सकता है तो रीज में शिनोनिम्स और अंटोनिम्स बहुत इंपोर्टन रोल प्ले गरेगा मैं आपके लिए कुछ लिख के रखा हूँ मैं आपके साथ चेयर करना चाहता हूँ जो C.I.L. का एक्जाम हो था उसमें आपका अंटोनिम और शिनोनिम से 5 अंटोनिम शिनोनिम से आपका छे अबता है इडियम्स और इडियम परफी इंपोर्टन रोल है तो इन शब से डिलेटेड आपका फिलर सा सकता है फिल इन प्लेंग्स तो इसमें से जो कुछल आया था C.I.L. में तस कुछी ने देजरा था 10 मार्क को फिलर से खिलर से लिख एक कितना इंपोर्टन है एरर से आपका दो कोशिन है था एरर थोड़ा किसी किसी का गलत होता है किसी का सही होता है तो अगर आपको आता है तो किजी और नहीं को स्किप कर दीजिए जंबल सेंटेंस आप कभी मत मिस करना बहुत ही लल्लू कोशिंस है यह मार्क फेचिंग सेक्शन है इसको हमेसा करके लेना यह भी दो मार्क आया था इसके बतार आर्सी जो होता है यहां पर स्टोरी बेस्ट बहुत सिंपल आर्सी आएगा ज्यादा मुस्क सिंपल एस सिंपल अस एक गोटो यूटूब सिंपली सर्च टॉपिक नेम यूविल गेट एवरीटिंग एवरीटिंग एटूज यूविल गेट बस आप यह कर सकते हैं 10 दिन का टाइम आप इसली कर सकते हैं अब दिखिये अब दिखिया आता है प्रोफेशनल नॉलेज प आपसे मार्प आएगा इसका ज्यादा वेट है अचेए 80 मार्ट से यह आपका प्रैक्किस में होगा यह मैं मान के चलता हूँ जिन लोगों ने भी आप टेकनिकल में पासाउट किया है तो टेकनिकल के एक्जाम ही दे रहे हैं आप लोग तो जो लोग भी एक्जाम दे रहे थोड़ा ओंका अभी ठूट किया होगा एक्जामेशन का वो लोग मतलब अभी जॉब कर रहे होंगे या फिक कुछ प्रिपैरेशन कर रहे होंगा अगर मानली जे जॉब कर रहे हैं तो उन लोग क्या करें देखिए मैं बूल लहाँ परेशर से हैं जो लोग अभी पासाउ कर लेते हैं ताकि हमारा सब कबर हो जाए हम ऐसे सोचते हैं बिल्कुल गलत है दोस्तों आपको पहले क्या करना है आपको पहले जो आपने पढ़ा है वो अच्छे से पढ़ना है पूरा आपको ठीक है जो आपने पढ़ा है और प्रैक्टिस क्या है क्योंकि वो आपका महनत दोस्तों उससे अगर कोई कोशिन आप गलत करते हो तो that is your bad luck okay वह आपका गलती है और केसी का नहीं है ठीक है तो पहले आपको वो करना है अगला चीज क्या करना है आपको जो आपने मान लीजिए जो भी पड़ा है उसको तो revise करना ही है अगर जो नया चीज है आपने नहीं प आपको मिल जाएगा तो syllabus के साब से आप क्या करना बस basic चीज जो है basic formula और concept उस topic का ज्यादा deep मत जाना third point देखिए don't go in deep deep में बिल्कुल मत जाना बहुत easy आएगा इसमें technical बहुत easy level काता है okay पूरा basic चीज जो मतलब जैसे हम पढ़ना start करते है उस topic को जो चीज पढ़ते है पहला पहला एलाइन जो पढ़ते है वो आपके दिमाग में होना चाहिए बस आपका question बने जाएगा इसके बाद देखिए अगला को क्या करना है सबसे easy simple और एक mark का question है EAC engineering services exam जो IES का exam होता है उसका previous paper आपको लगा रेना है अब से लेकर 10 दिन तक आपको technical में ज्यादा time द सबसे नहीं लगा पा रहे हैं आपने पहले से लगाए होगा तो आपको easy हो जाकर आप नहीं लगा पा रहे हैं खुद से तो आप क्या कर दीजिए YouTube में जाके search कीजिए previous year EAC paper आपका branch का नाम डाल दीजिए बहुत सारे रोग आपको मिल जाएंगे जो कि search कर दिया होगे क्य नहीं पढ़ा जा रहा है ऐसे लगता है तो उस टाइम के आप क्या करना थोड़ा अपना laptop या mobile लगा के आप सुन लेना क्यूंकि सुनने से चीजों को बहुत effect पड़ता है mind पर ठीक है आपको click करेगा exam में बता रहा हूँ अपना experience बता रहा हूँ ठीक है और इसमें भी वह मोक आपको हर दिन देना है इससे ज्यादा आप दे सकते हैं minimum में बोल रहा हूँ एक से दो मोक आपको देना है जो working professionals हैं वो लोग एक से दो ही दे पाएंगे मेरको पता है और उसके बाद proper analysis पर उनको करना है ठीक है उसका यह बहुत important है क्या आपका गलती हो रहा है क्या नह को बाकी चार से पांच घंटा आप दीजिए टेकनिकल को पांच तीन आठ घंटा आठ घंटा अगर आप हर रोज देते हैं तब आप कुछ race में बने रहोगे friends क्योंकि इसमें competition है friends post जादा नहीं यह कम post है ठीक है तो competition ही रहेगा ही और टेकनिकल के बच्चे में बहुत है वो लोग apply करेंगे बिल्गुल ठीक है तो आपको क्या करना है non-tech में बस आपको मैंने जो जो topics बोला है general awareness में वो सब आपके पास अगर book है तो well and good आपने पहले से पढ़ा है तो आपको बहुत कम टाइम लगेगा और किसी ने नहीं पढ़ा है कुछ भी तो YouTube में जाईए topic तो search कीजिए बस उसका खतम कीजिए ज्यादा से ज्यादा नहीं एक एक दिन में दो गंटा से तीन गंटा non-tech को देना है मैं तो बोल रहा हूं दो गंटा ही दो non-tech को ज्यादा मत दो कि 40 questions आएगा उसमें से भी उन्होंने proportion दिया है बस आप एक बार IBPS PO prelims SBI clerical prelims उसका question ए as a more lot more weightage as compared to non-tech ठीक है तो यही मिर को बताना था इस वीडियो में आपको आखरी के 10 दिन में जी जान लखा दो दोस्तों आपका exam बिलकुल निकलेगा 100% निकलेगा तो God bless you all friends and stay safe, stay positive, stay motivated, okay और all the best for your exams और exam से पहले एक दिन पहले या दो दिन पहले हम लोग बिलेंगे फिर स क्या आपको करना है, क्या नहीं, exam में कैसे जाना है, कैसे attempt करना है, मैं फिर से बताऊंगा, okay, till that time, stay safe, stay positive, जै हिन, जै भारत, नमस्कार, मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, ये कुछ information रह गया था, all the best for your exams, okay, and ये telegram group है हमारा, easy mind discussion, यहाँ पे आप जुड़ सकते हैं, अपना queries post कर सकते हैं, और ये public group है, sanat easy mind tutorials, ये telegram group में आप जुड़ जाएं, okay, यहाँ पे सारे वीडियो का notification आपको पहले मिल जाएगा, सारा news information मिल जाएगा, और य और अपने दोस्तों को share कर दीजिए, channel को subscribe करके bell button को press करना मत बूलिए, okay friends, चलता हूँ, रह जय हिन, जय भारत